हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे Daily Life Diaries चैनल पर स्वागत है। बने रहिएगा दोस्तों हमारे चैनल पर एंड तक, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे सेम आलू की सब्जी, जो बहुत ही सेहत के लिए फ़ायदेमंद और स्वादिष्ट भी बनता है। तो बनाएंगे सेम आलू की सरसों वाली सब्जी। और दोस्तों हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप नए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आइए हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने सेम का सिरा निकाला और दो दो टुकड़ा में कर लिया है। तो देखिए दोनों साइड से रेशा सिरा यानी निकाला है और उसके बाद दो दो टुकड़ा करके रख लिया है। इधर कच्चा आलू हमने लिया है छोटा छोटा, उसको दो दो टुकड़ा कर लिए हैं। अब सेम को हम पानी से धो लेंगे और पाँच से दस मिनट हम पानी निकलने के लिए छोड़ देंगे इसको। आराम से इसका सारा पानी निकल जाएगा। उसके साथ हम आलू को भी धो लेंगे अच्छा से, क्योंकि आलू में कुछ मिट्टी उट्टी लगा रहता है इसलिए। और दोस्तों इसमें डालेंगे हम तीन गांठ लहसुन, छोटा छोटा गांठ है इसलिए तीन गांठ लहसुन को हमने कली अलग कर लिया है और उसको जार में रख दिया। साथ में हम ऐड किए हैं तोड़ी। आप इस जगह पर सरसों भी रख सकते हैं, हमारे पास तोड़ी तोड़ी उपलब्ध था इसलिए हमने तोड़ी लिया। और कढ़ाई गैस पर चढ़ा करके इसमें हम सरसों तेल ऐड किए। तेल जब गर्म हो गया तो हमने तोड़ी का फोरन लगाया है, यानी कि राई जिसको बोलते हैं, काला वाला को राई बोलते हैं और पीला वाला को सरसों बोलते हैं। तो हमने राई का फोरन लगाया। जैसे ही राई चटक गया उसके बाद हम इसमें ऐड कर दिए सेम को। गैस को मीडियम फ्लेम रखेंगे ताकि हमारा सेम अच्छा से फ्राई हो और हर पाँच मिनट पर हम इसको चलाते रहेंगे ताकि अच्छा से सेम हमारा फ्राई हो। तो दोस्तों आप अपना प्यार सहयोग हमें ज़रूर दीजिएगा। इस प्यार के लिए हमारे तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें लिखकर बताइएगा आप कहाँ से कमेंट कर रहे हैं और कमेंट करके बताइएगा जो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। तो दोस्तों अब हम इसमें ऐड कर दिए आलू को, क्योंकि हल्का सेम फ्राई हो चुका है। आलू को ऐड कर दिए तब दोनों साथ में और फ्राई हो जाएगा।
तो पाँच से दस मिनट हम इसको साथ में फ्राई करेंगे। इसके साथ हम दोस्तों इधर राई और लहसुन का जो हमने पेस्ट बनाया है उसको ऐड कर दिया फ्राई होने के बाद, और जार को पानी से खंगाल कर भी पानी थोड़ा डाल दिया है, क्योंकि ऊपर से और हमें सूखा पाउडर मसाला डालना है। तो सबसे पहले हमने एक छोटा सा चम्मच से हल्दी ऐड किया। इसके बाद एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया। साथ में हमने मिक्स मसाला पाउडर एक चम्मच ऐड किया और सब्जी मसाला एक चम्मच ऐड किया। स्वाद के अनुसार हम इसमें ऐड करेंगे नमक। और इसको मिला लेंगे सब्जी के साथ में। पानी तो पहले ही हमने ऐड कर दिया है, इसलिए हमें ऊपर से पानी अभी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसी पानी में हमारा मसाला घुल गया। और एक छोटा सा टमाटर था, उसको हमने पीस करके ऐड कर दिया है। तो बना सेम आलू टमाटर की सब्जी। सेम सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। समय पर सेम का सब्जी खाना चाहिए। और दोस्तों अच्छा से मसाला फ्राई होने देंगे, क्योंकि तूड़ी राई का मसाला जो होता है उस थोड़ा फ्राई करने में समय लगता है। तो मसाला फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर दिए हैं आलू सेम पकने के लिए। और उसके बाद हम इसको ढक करके 10 मिनट पकाएंगे धीमी आंच पर। तो देख रहे होंगे पानी भी सूख गया है, थोड़ा सा पानी बचा है। और देखते हैं जो हमारा सब्जी पक गया कि नहीं। तो दोस्तों आलू बहुत ही अच्छा से पक चुका है, छोटा छोटा आलू था। बस पाँच मिनट और हम इसको गैस पर चढ़ाए रखते हैं। जो थोड़ा पानी है वो सूख जाएगा, उसके बाद हमारा सब्जी बनकर दोस्तों तैयार हो जाएगा। तो काफ़ी ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनता है। इस तरीके से बनाने पर सेम आलू की सब्जी आप ज़रूर एक बार इस तरह से बना करके देखिएगा। देखिए पानी सूख गया है, हमारा सब्जी बनकर तैयार हो गया। बाय बाय दोस्तों, फिर।